Hello everyone, Electronics for You की DIY सेक्शन में आपका स्वागत है ये वीडियो प्रूफ अपंसेप्ट है DIY प्राजेक्ट मेश्टास्टिक नेटवर्क आफ इनेक्स्पेंसिव लोरा रेडियोस का जोके Electronics for You.com पे पब्लिश हो चुका है चलिए देखते हैं ये काम कैसे करता है आप भी ये इंट्रेस्टिन प्राजेक्ट बना सकते हैं कुछ सिंपल स्टेप्स को फॉलो करके जो आपको Electronics for You.com पे एक ब्लॉग में मिलेंगे जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा इस प्रॉजेक्ट में हमने एक प्राक्टिकल मेश नेटवर्क बनाया है जो कुछ सेंसर डेटा, जीपियस की पॉजेशन और ट्रिग अलार्म पे काम कर रहा है ये पूरा सेटप हमारा एक बड़े स्केल पे भी किया जा सकता है हमने यहां पे टेंपरेटर सेंसर को कनेक्ट तर रहा है और साथ में GPS की पॉजेशन इंफरमेशन भी हम मेश नेटवर्क पे ले रहा है इस प्रॉजेक्ट को बनाने के लिए जो कॉम्पिनेट इस्तमाल हुए है वो है 3 हेल्टेक ESP32 लोरा और ESP32 NCO जिसपे के हम यह मेश नेटवर्क बनाएंगे HD7333A एक 3.3 वोल्ट की बॉल्टेज रेगलेटर आइसी जो के हमें 3.3 वोल्ट की पावर सप्लाइब देगा 3SX1278 SPI लोरा मड्यूल जो की इस मेश नेटवर्क को टेस्ट करने के लिए हमें जरूद पड़ेगी एक BME280 temperature sensor जो की environment की temperature को sense करेगा एक MCP9808 I2C OLED जिसपे के हम temperature position की information को display करेंगे एक U-Blocks GPS sensor जो की हमें position की information देगा एक 5 वोल्ट का बैटर या adapter इस circuit को पावर करने के लिए चलिए इस project के demonstration देखते हैं यह हमारा receiver है जो की temperature position की information को MeshTastic Network से लेकर के आ रहा है और जिसका sender है वो rooftop पे है कि आप खुद का अपना MeshTastic Network of Inexpensive Lora Radios बनाना चाहेंगे तो क्लिक करें इस link पर जो आपको वीडियो के description पे मिलेगा यहां जाकर के आप इस पूरे project को देख सकते हैं डीटेल में सरकी diagram के साथ अगर आपको पसंद आए तो like, share और subscribe करें हमारे चानल को और ऐसी DIY proof of concept वीडियो को देखने के लिए Thank you